बिल्कुल सर, तो खबरों का तो रिएक्शन रहेगा ही, नया हफ्ता भी है, आपसे स्ट्रैटेजी भी जाननी है, सीरीज का दूसरा दिन भी है, बट एक बार जरा ग्लोबल रिकैप ले लेते हैं सर। ओवर द वीकेंड काफी सारी खबरें आई, इम्पैक्ट समझने की सब कोशिश कर रहे हैं, वैक्सीन कंपनीज कह रही हैं कि हम भी तैयार हैं जो भी नतीजा है, बट एक बार जरा समझा दें ये वायरस कर क्या रहा है, हो क्या रहा है और जिस तरह का डर जो फैला हुआ है वो क्या कहता है।
देखिए, अगर सिर्फ वायरस को समझना है और वायरस के असर को समझना है आ, तो आपको डर नहीं लगेगा, लेकिन अगर बाजारों के साथ मिलाकर देखेंगे तो डर जाएँगे।
अच्छा, हाँ, तब तो डर जाएँगे
तो बाजारों का डर थोड़ा आ, वायरस के डर के मुकाबले में ज्यादा है।
जी।
अब उसकी रीजन अलग हो सकते हैं, हम विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन अगर आप देखिए पिछले दो दिनों में कोई ऐसे केसेस बढ़कर नहीं आए, कोई ऐसा बड़ा खतरा नजर नहीं आ रहा जिसकी वजह से आपको ये क्या नाम लिखा, ओमिक्रॉन, हाँ ओमिक्रॉन से बड़ा डर लगे।
हम्म, ओमिक्रॉन, जी
आ, मतलब बात वही है दीप की, पहली चीज हमारे पास वैक्सीन है, दूसरी चीज हमारे पास समझ है, और तीसरी चीज आ, हमारे पास प्रोएक्टिव एक्शन लेने की वो ताकत है जो सारे सरकार, आप उदाहरण के तौर पर देखिए इसराइल, उसने पूरे इंटरनेशनल बॉर्डर सील कर दिए।
जी, जी, हम्म, जी, सब सब,
अब आपको लग, लग सकता है ये ओवर रिएक्शन है, आप इसे ओवर रिएक्शन मानकर पैनिक कर सकते हैं अरे ये तो खराब है।
हम्म, जी,
और दूसरी तरफ अगर आप इसे पॉजिटिव समझे तो ये कि कई सारे ऐसे देश हैं जो ये मान रहे कि जल्दी से कर लेना चाहिए काम इससे पहले कि फैले। अगर ये खतरनाक नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं, सात दिन बाद फिर खोल देंगे, और खतरनाक हुआ तो हम पहले से सेफ हैं।
हटा देंगे बिल्कुल
सो, मुझे नहीं लगता कि वायरस को लेकर बहुत ज्यादा डरने की जरूरत है। मैं आप वायरस के एक्सपर्ट नहीं है, जाहिर सी बात है, सावधानी अपनी जगह, और वायरस का फैलना, डेडली होना, और कई सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं ज़्यादा उन लोगों में फैला है जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगाई।
जी,
और आप समझ सकते हैं अफ्रीकी देशों में वैक्सीनेशन कितना हुआ होगा, जब डेवलप कंट्रीज में हमारे यहाँ जब जो हम वैक्सीन बना रहे हैं वहाँ पर भी इस लेवल तक वैक्सीनेशन तब हुआ है जब बहुत जोर से लगे, सो वहाँ पर वैक्सीनेशन भी कम है, नो डाउट उनकी इम्यूनिटी लेवल शायद बेहतर हो सकती है।
जी जी, बिल्कुल, यस सर,
सो मेरे ख्याल से वायरस से लेकर अगर डर है तो जरूरत से ज्यादा डर नहीं होना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि बहुत डरने की जरूरत है, और नहीं कोई ऐसे बड़े खतरे आए हैं।
बहुत डरने की जरूरत
कुछ कुछ रिपोर्ट्स तो मैं देख भी रहा था, एक मैंने ट्वीट भी किया कि उसमें आ, कुछ पॉजिटिव्स भी निकल कर आ रहे हैं कि अगर ये वायरस है तो ये डेल्टा के मुकाबले में कम खतरनाक है, डेथ रेट कम है।
जी सर, बिल्कुल, डेल्टा को खत्म कर देगा, हाँ जी,
सो मुझे लगता है वायरस को लेकर बाजारों का रिएक्शन थोड़ा सा
वही सवाल वही बनता है सर, ये फ्राइडे का जो रिएक्शन है ग्लोबल और इंडिया ऑफ कोर्स, ये थोड़ा एक एक्सक्यूज ढूंढ रहे थे बाजार और वो एक्सक्यूज इस वायरस की वजह से मिल गया, या फिर कुछ अंडरलाइंग है कुछ खतरनाक जो बाजार अब रीड कर रहा है?
जी मार्केट के लिए तो वायरस जो है ना दीप, वो FIIs की बिकवाली का है।
हाँ <laughs> वो तो बना हुआ है
वो कब और किस तरह से कितना बड़ा फैला ये समझ में नहीं आया। ये कोरोना की तरह ही फैला है कि जब कोरोना शुरू हुआ था तब लगा नहीं कि इतना फैल जाएगा, इतना बढ़ जाएगा, ठीक है आया होगा, बड़े लोगों की बीमारी है।
जी, हाँ, करेक्ट जी,
याद है आपको कि जो लोग इंटरनेशनल ट्रैवल करके आते हैं, जो हवाई जहाज़ में यात्रा करते हैं, उन्हीं को कोरोना होता है है ना?
हम्म। याद है हाँ।
हाँ। पहली बार ऐसी बीमारी जो बड़े बड़े लोगों को और पैसे वालों को लगी है।
करेक्ट।
यही था ना शुरुआत में?
यही था वहीं से आया था हाँ।
हाँ वही शायद ये वाली भी वैसी ही है कि कोरोना के मुकाबले में FIIs वाली बिकवाली ये बड़े लोगों को लग रही है, पैसे वालों को लग रही है, कुछ ही लोगों को लग रही है, लेकिन लग रही है तो ज़ोर से लग रही है।
ज़्यादा
तो I think मेरे ख्याल से हमारे लिए बड़ी समस्या FIIs का लगातार सेलिंग प्रेशर है।
यस सर
ऑनेस्टली ये बात तय थी कि FIIs बेच रहे हैं, लेकिन इस लेवल तक, इस स्पीड तक, इतने समय तक बेचेंगे इसका अंदाज़ा नहीं था।
हम्म। ऐसे बेचेंगे। बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
ऑनेस्टली जो नहीं था तो नहीं था। हाँ ये ज़रूर है कि इसलिए हम बार बार कहते हैं कि जब तक इनकी बिकवाली नहीं रुकती तब तक आपके लिए उछलना मुश्किल है, ऊपर जाना मुश्किल है और उस उछाल में बिकवाली करनी चाहिए। पिछले हफ़्ते से हम लगातार स्टैंड ये मेंटेन कर रहे थे कि जब तक सत्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर बंद नहीं होता निफ्टी, तब तक Sell on Rise है लगातार, है ना।
जी।
बैंक निफ्टी अड़तीस हज़ार तीन सौ का वो लेवल था जिसके आसपास आप पहुँचे नहीं, लगातार बिकवाली, तो Sell on Rise और वो अब भी है। लेकिन आप अगर देखेंगे तो मेरे ख्याल से बाजार को सिर्फ और सिर्फ FIIs की बिकवाली रुकनी चाहिए।
हम्म।
फिर अगर कोरोना के केस बढ़ भी जाए फर्क नहीं पड़ता, और अगर कोरोना के केस ना बढ़े और FIIs की बिकवाली बनी रहे तो भी आप उठ नहीं पाएँगे और उठेंगे तो टिक नहीं पाएँगे।
हम्म हम्म। फिर तो हम्म। हाँ।
सो बड़ा फैक्टर है ना भारतीय बाजारों के लिए और इमर्जिंग मार्केट्स के लिए FIIs की बिकवाली का ज्यादा है।
यस सर
अमेरिका का क्या है, अमेरिका आज 400-500 बढ़ जाए कौन सी बड़ी बात है, ठीक है।
जी।
अमेरिका वाले भूल भी जाएँगे और अमेरिका वाले को तो सिस्टम भी ऐसा ही है, दुनिया में कहीं कुछ हो उनको बहुत फर्क नहीं पड़ता जब तक कि उनके वहां ना हो, और जब तक अमेरिका में कोई दो पांच दस मामले ना आ जाए उन्हें फर्क भी नहीं पड़ेगा कि कोई, कोई कौन सा ओमिक्रॉन भी है, करेक्ट।
हम्म। करेक्ट सर हाँ। जी।
वो मदर ऑफ ऑल मार्केट्स है। तो मेरा ये मानना है कि हम एक अच्छी रिकवरी के लिए तैयार हैं और, और रिकवरी की वजह यह है, आपको बता दूं, पहला कोरोना वायरस को लेकर कोई खराब खबर नहीं, दूसरा रिलायंस इंडस्ट्रीज जो जियो की प्राइस हाइक हुई है वो बहुत जबरदस्त हुई है और उसका इम्पैक्ट आएगा ही आएगा आज के सेशन में, वो दूसरी बड़ी खबर है।
यस सर हम्म। बिल्कुल।
तीसरा, मार्केट काफी हद तक ओवरसोल्ड है डेटा के लिहाज से।
एब्सोल्युटली
चौथा, आप बहुत ही इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल सपोर्ट के आसपास बंद हुए हैं जो कि सत्रह हजार का निफ्टी पर है, छत्तीस हजार का बैंक निफ्टी पर है। तो अगर आपको बाउंस करना है तो बाउंस करने के लिए बहुत अच्छी जगह है। तो ये चार पांच कारण ऐसे हैं जो एक बार बाजार को बाउंस देंगे। अब बाउंस में हम कितना टिकेंगे, कहां तक जा सकते हैं, वो लेवल्स मेरे पास है हंड्रेड परसेंट।
वो लेवल्स हैं। बिल्कुल तो बात जानते हैं उन लेवल्स को सर?
बिल्कुल चलिए
चलिए तो आज की स्ट्रैटेजी भी बताएँ सर फिर।
स्ट्रेटजी में पहले ग्लोबल संकेत मैंने न्यूट्रल साइड पर लिखे हैं और दीप सात बजे बजे हम फोन पर बात करें तो मेरा यही कहना था अगर लाल निशान में खुले, जितना नीचे खुले, जितना ज्यादा खुले उतना तुरंत खरीदना चाहिए।
Yes sir.
फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली जो आप बोलना चाहें, <laughs> फॉर्चुनेटली इसलिए कि जो लोग फंसे हैं उनके लिए सवा सौ पॉइंट ऊपर है, अनफॉर्चुनेटली है कि जो लोग इंतजार कर रहे थे कि नीचे मौका मिलेगा उनके लिए नहीं। Global neutral.